हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। और आज हम करने वाले हैं मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट के previous year NEET वाले क्वेश्चन। तो आई होप यह बहुत ही अच्छे होंगे, मोटिवेटेड रहिए, एनर्जेटिक रहिए और कंसिस्टेंट और कंटिन्यूअस हार्ड वर्क करिए और पढ़ाई करते रहिए। और previous year question करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। तो मैं आपको थोड़ा सा हेल्प करूंगा previous year question करने में। तो 2021 में क्वेश्चन ही आया है, इसमें क्या कहता है, ये कि thick current carrying cable of radius R है, मतलब थीन नहीं है यार, ठीक है, थिक है जिसके पास कुछ रेडियस कंसीडर कर, करोगे तो जिसकी रेडियस आर है, मतलब थिक मतलब सॉलिड सिलेंडर की तरह है और जिसमें करंट आई यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट है। यूनिफॉर्मली मतलब क्या होता है, ये जो क्वेश्चन है देखो, इसीलिए कहता हूँ previous year question करना बहुत जरूरी है। 2021 में आया, सेम क्वेश्चन 2019 में आया था, ठीक है, अब ये रिपीट हो गया। तो ये सॉलिड सिलेंडर है, ये इस टाइप का सॉलिड सिलेंडर आप पढ़े होगे और ये अंदर मटेरियल इसके भरा हुआ है और ये इसकी एक्सिस है, ठीक है, मिड पॉइंट ये इस सिलेंडर की एक्सिस है और इसमें यूनिफॉर्मली करंट है। यूनिफॉर्मली का क्या मतलब होता है बच्चों, यूनिफॉर्म का मतलब होता है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन में per unit current per unit area constant है। नॉन यूनिफॉर्म होगा तो उसके लिए दोबारा एम्पियर्स लॉ लगाएंगे और यूनिफॉर्म के लिए हम पहले ही स्टैंडर्ड रिजल्ट डिराइव कर चुके हैं प्यारे बच्चों। तो इसमें करंट यूनिफॉर्मली आई डिस्ट्रीब्यूट है, जिसको मैं आई बोल देता हूं, यहाँ पे दिया हुआ कहता है variation of magnetic field along the axis from the R. अब देखो, अब मैग्नेटिक फील्ड की मैग्नीट्यूड मतलब यहां से मैं एक्सिस से इधर जाता हूं इन्फिनिटी तक, ठीक है, मान लो मैं एक्सिस से चलता हूं यहां इधर जाता हूं तो ये डिस्टेंस आर है। तो ऑब्वियसली जब करंट कैरी इस, इसमें पूरे सिलेंडर में यूनिफॉर्मली करंट फ्लो हो रहा है जिसकी वैल्यू आई है, तो ऑब्वियसली अगर ऐसे केबल है और आ, उसके आसपास रिंग के फॉर्म में, सर्कुलर रिंग के फॉर्म में हर पॉइंट पे एक यूनिक वेक्टर मिलेगा, मैग्नेटिक फील्ड आप पढ़े होगे, ठीक है, रिंग के फॉर्म में ऐसे आता है। तो अगर मैं उस आ, ये एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है, चाहो तो देखो मैं तो थोड़ा बहुत आपको समझा देता हूँ, पर ये एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है, लगभग हर एक कोचिंग में हर एक फैकल्टी इसको करवाते ही है। तो यहाँ से जब हम जाते हैं, यहाँ से अब जिसको स्टैंडर्ड रिजल्ट है वो यहाँ से डायरेक्ट लगा देगा, अब जिसको याद नहीं है वो क्या करेगा, अगर यूनिफॉर्म है तो मान लो बाहर में पॉइंट पी है तो बाहर में जो फील्ड की वैल्यू होती है आर डिस्टेंस पे वो होती है mu naught I two pi small R, ठीक है। तो ये जो है वो बाहर में फील्ड होती है यार, दिस इज आउटसाइड फील्ड। तो सरफेस पे जो फील्ड होती है, मतलब बाहर में जो फील्ड है, B is proportional to one upon R के स्क्वायर, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला या इक्विलेटरल हाइपरबोला इसको बोलते हैं। तो बाहर में तो है, सरफेस पे यहाँ पर जो फील्ड होती है, ये एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है, लगा रहा हूं, वो फील्ड मैक्सिमम फील्ड होती है सरफेस मैग्नीट्यूड में, तो म्यू नॉट आई और टू पाई Radius R, capital R, radius घट गया। इस पॉइंट पे जब हम आएँगे तो स्मॉल आर, ये जो जनरल डिस्टेंस था, जनरल डिस्टेंस वो इस पॉइंट पे आके स्मॉल आर कैपिटल आर के इक्वल हो गया यार। नहीं तो आप एम्पियर्स लॉ लगा दो यार, सिंपल सी बात है। लेकिन अंदर में जो है बहुत सारे बच्चे भूल जाते हैं कि इन साइड जो है, यहाँ पॉइंट पी अगर यहाँ है जो कि स्मॉल आर डिस्टेंस पे है, और इन साइड की अगर बात करोगे इन साइड, तो inside small R is less than capital R. तो ये ऑलरेडी डिराइव है रिजल्ट है, और उसको मैं यहाँ कॉपी कर देता हूँ रिजल्ट को। तो मैग्नेटिक फील्ड बी इनसाइड वो होता है mu naught I small R two pi capital R square. ये एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है बच्चों, एम्पियर लॉ से डिराइव है, ठीक है। तो बाहर जो अंदर में वेरिएशन आया, आप देखो बाकी सारे कांस्टेंट है, म्यू नॉट आर सारे कांस्टेंट है, तो अंदर में जो मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फील्ड है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया आर के, और बाहर में रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है और सरफेस पे मैक्सिमम है। मतलब ये हुआ कि अगर मैं एक्सिस से चलना स्टार्ट करूं, मैं यहाँ से चलना स्टार्ट करूं और कहाँ तक जाऊंगा, इन्फिनिटी तक, तो मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड डिस्टेंस के साथ आर, मतलब आर के मैग्नीट्यूड के साथ कैसे वेरी करेगा उसका ग्राफ है। वेक्टर में अगर मैं ड्रा करूंगा तो कोऑर्डिनेट्स चेंज हो जाएंगे, तो, तो ग्राफ कुछ और हो जाएगा, मतलब और कोऑर्डिनेट्स में आ जाएगा, नेचर सेम रहेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से यहाँ तक जाओगे तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, स्ट्रेट लाइन आएगा, यहाँ से यहाँ तक स्ट्रेट लाइन, फिर मैक्सिमम होगा, फिर इन्फिनिटी पर जाके उसको टच करेगा और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला मिलेगा। मतलब मैं सेंटर से अगर जाता हूँ तो मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज होता है, एक्सिस पर कितना होगा, यहाँ पर इस एक्सिस पर बात करोगे तो आर जीरो पे मैग्नेटिक फील्ड कितना है, जीरो है, अंदर में ये, ये वाला रिलेशन लगा दो, मतलब ग्राफ ओरिजिन से ही स्टार्ट होगा और स्ट्रेट लाइन आएगा, यहाँ से यहाँ तक स्ट्रेट लाइन है और जाके फिर मैक्सिमम हुआ। ये तो देख रहे हो, ये तो बढ़ता चला जा रहा है, ये तो बिल्कुल गलत है, स्ट्रेट लाइन आया ही नहीं, ठीक है, ये स्ट्रेट लाइन है, स्ट्रेट लाइन तो ये भी गलत है, और ये तो एक्सपोनेंशियल इस टाइप का वेरिएशन है तो ये भी एक रॉन्ग है। तो ये यहाँ से यहाँ तक स्ट्रेट लाइन आएगा, सरफेस पे मैक्सिमम होगा, और ये बाहर में तो जो है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, और ये जाके इसको इन्फिनिटी पे चलेगा, मतलब थर्ड ऑप्शन सही है। अब बाहर में जो फील्ड होती है उसको हमेशा याद रखो यार, ये नेचर ऑफ सिलेंडर पे डिपेंड नहीं करता है। यहाँ एक बार मैं आपके लिए लिख देता हूँ कि आउटसाइड, अंदर में तो वेरी कर जाता है, पर बाहर की अगर बात करोगे तो बाहर में अगर इनफाइनाइट वायर है, देखो इनफाइनाइट वायर है, होलो सिलेंडर है, ठीक है, होलो सिलेंडर है, थिक सिलेंडर है, जिस मतलब सॉलिड सिलेंडर है, या या तो सॉलिड सिलेंडर है या थिक सिलेंडर है जिनका इनर रेडियस अलग है और आउटर रेडियस अलग है। इनर रेडियस आर वन है और आउटर रेडियस आर टू है, ठीक है। तो इन सभी का इनफाइनाइट वायर का hollow cylinder, solid cylinder and thick cylinder जिसकी रेडियस इधर मटेरियल है अंदर में खाली है, सब में करंट यूनिफॉर्मली फ्लो हो रही है, करंट इज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट है, current flowing per unit area constant है। तो अगर बाहर में जो फील्ड देखोगे, बाहर में जो फील्ड देखोगे आर डिस्टेंस पर, एक्सिस से आर डिस्टेंस पर जो फील्ड की वैल्यू है वो इसके नेचर पर डिपेंड नहीं करती यार, ठीक है। ये इनफाइनाइट वायर के इक्वल होती है और इनफाइनाइट वायर का मैग्नेटिक फील्ड आर डिस्टेंस पे म्यू नॉट आई और टू पाई स्मॉल आर के इक्वल है, ठीक है। तो ये सिलेंडर के नेचर पे डिपेंड नहीं करता। आई होप कि आपको बहुत मजा आया होगा, समझ में आया होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलो, ये कहता है।